मेरे परिवारजनों, आज जो हजारें हमारे कॉलेज में पढ़ने वाले छात्र छात्राएं हैं, जो हमारे नौजवान साथी हैं, हमारे नौजवान बेटे बेटियां हैं, उन्हें मैं जरा पुरानी कुछ बातें याद कराना चाहता हूं। कराऊं? पुरानी बात याद कराऊं? 2014 की बात याद कराऊं? आप कहे तो कराऊं। आप देखिए, जो आज 20-22 साल के हैं ना, उनको तो शायद पता ही नहीं होगा क्योंकि उस समय वो 8, 10, 12 साल के होंगे, उनको पता ही नहीं होगा कि मोदी आने से पहले क्या हाल था। तब आए दिन कांग्रेस सरकार के हजारों करोड़ रुपए के घोटाले हेडलाइन बना करते थे। जो पैसा गरीब पर खर्च होना था, वो पैसा कांग्रेस के नेताओं की तिजोरियों में जा रहा था। और मैं तो इन नौजवानों को कहूंगा, वो तो ऑनलाइन वाली पीढ़ी है, जरा गूगल पे जाके सर्च करेंगे, 2013-14 के अखबारों की जरा हेडलाइन पढ़ दीजिए, क्या हालत थी देश की। और इसलिए भाइयों बहनों, 2014 के बाद जब आपने हमें सेवा करने का मौका दिया, तो कांग्रेस सरकार की बनाई उन भ्रष्ट व्यवस्थाओं को बदलने का हमने एक अभियान चलाया। उधर भी स्वच्छता अभियान चला दिया। हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके करीब करीब 11 करोड़, ये आंकड़ा याद रखोगे? जरा जवाब देंगे तो पता चलेगा। ये आंकड़ा याद रखोगे? ये आंकड़ा याद रखोगे? 11 करोड़ फर्जी नामों को हमने सरकारी दफ्तरों से हटाया। कितने? कितने? जरा जोर से बोलिए, कितने? 11 करोड़। ये 11 करोड़ नाम कौन से थे? ये वो नाम थे जिनका कभी जन्म ही नहीं हुआ था, लेकिन सरकारी दफ्तर से खजाना लूटने का रास्ता बन गया था। कांग्रेस ने इनका झूठे नाम, फर्जी नाम, कागजी दस्तावेज तैयार कर दिए। ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की कुल आबादी है ना, उससे भी ज्यादा बड़ा आंकड़ा है 11 करोड़। ये 11 करोड़ फर्जी नाम जो सच्चे गरीब लोग हैं, असली गरीब लोग हैं, उनका हक छीन करके खजाना लूटने का काम हो रहा था। 2014 में आने के बाद ये मोदी ने सब कुछ साफ कर दिया। ये लोग गुस्सा करते नहीं, इसका कारण भी यही है कि उनकी कटकी बंद हो गई है, कमीशन बंद हो गया है। मोदी ने आकर के सब साफ कर दिया। न गरीबों का पैसा लूटने दूंगा, ना ही कांग्रेस का खजाना, कांग्रेस के नेताओं की तिजोरी भरने दूंगा मैं। हमने जनधन, आधार और मोबाइल की एक ऐसी त्रिशक्ति बनाई कि कांग्रेस का भ्रष्ट तंत्र तहस नहस हो गया। आज इस त्रिशक्ति की वजह से ढाई लाख करोड़ रुपए से ज्यादा, ये आंकड़ा भी जरा मैं दोबारा पूछूंगा आपको, ढाई लाख करोड़ रुपए से ज्यादा जो गलत हाथों में जाते थे, चोरी होते थे, उसको बचाने का काम मोदी ने किया है। कितने? कितने? ढाई लाख करोड़। कितने? ढाई लाख करोड़। आज गरीबों का पैसा गरीबों के हित में काम आ रहा है। उज्ज्वला का सिलेंडर सिर्फ 500 रुपए में देने के लिए केंद्र सरकार आज करोड़ों रुपए खर्च कर रही है। करोड़ों परिवारों को मुफ्त राशन मिले, इस पर भी 3 लाख करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं। ये 3 लाख करोड़ रुपए तिजोरी से इसलिए देते हैं कि कोई मेरी गरीब मां का बच्चा रात को भूखा नहीं सोना चाहिए, गरीब का चूल्हा जलते रहना चाहिए। आयुष्मान योजना के तहत देश के करीब 5 करोड़ परिवारों का मुफ्त इलाज हो चुका है। इसके लिए भी 70,000 crore रुपए सरकार ने आपके आयुष्मान कार्ड के लिए खर्च किए हैं। किसानों को सस्ता यूरिया मिले, दुनिया में यूरिया की थैली तीन हजार में बिकती है, मोदी तीन सौ से भी कम में देता है। और इसलिए खजाने से आठ लाख करोड़ रुपया केंद्र सरकार ने खर्च किया है ताकि मेरे किसानों पर बोझ न पड़े। पीएम किसान सम्मान निधि के तहत भी ढाई लाख करोड़ रुपए सीधा किसानों के बैंक खाते में जमा किया जा चुके हैं। गरीब परिवारों को पक्का घर देने के लिए भी हमारी सरकार ने चार लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं ताकि गरीब को पक्का घर मिले। आज भी आपने देखा, अभी Indore में गरीब परिवारों को आधुनिक तकनीक से बने हुए मल्टी स्टोरीड एक हजार पक्के घर देने का काम अब भी किया मैंने। मेरे परिवारजनों, ये पूरा पैसा जोड़ेंगे तो आंकड़ा कितना होगा, कितने जीरो लगाने पड़ेंगे, आपको अंदाज आता है? ये कांग्रेस वाले इसका हिसाब भी नहीं कर सकते। और आप सुनिए, 2014 से पहले ये जो जीरो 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 है ना, वो सिर्फ घोटालों का पैसा जोड़ने में लग जाता था। अब आप सोचिए, कांग्रेस के एक प्रधानमंत्री कहते थे कि दिल्ली से एक रुपया भेजते हैं तो पंद्रह पैसा पहुंचता है, पचासी पैसा कोई पंजा घीस लेता था। एक रुपया भेजते थे, पंद्रह पैसा पहुंचता था। मैंने जितने रुपये अभी गिनाए, अगर ये रुपये कांग्रेस के जमाने में गए होते तो कितनी बड़ी चोरी हुई होती, आप अंदाज लगाइए। आज गरीबों के लिए इतना पैसा भाजपा सरकार दे रही है।